कर दूंगा मैं वरना तेरी टाई टाई फिस। ये आईसीआई तुमको कह रहा है अगर तुमने टेंशन लिया तो वो तुम्हारे टाई टाई फिस कर देगा। तो सबसे पहले थोड़ा चिल करो, मुझे पता है जब तुम वीडियो देख रहे हो काफी बच्चे थोड़ा टेंशन के माहौल में रहेंगे। चिल करो भाई, तुम्हारी मेहनत तुमने की है, तुमको फल मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो टेंशन मत लो। अब इसी बात पे स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome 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 everyone to this amazing video, जिधर आप सबको जो था इंतजार 5.5 डे स्टडी प्लान, एफआर को कब शुरू करना है, कितना पढ़ना है। सर आप मैराथन लोगे क्या? लूंगा ना सर, बराबर। सर हमको नहीं देखना मैराथन लाइव, फिर हम कैसे करें, उसका भी प्लान रेडी है सर। एकदम तैयारी के साथ आए हो भाई साहब, तो एक के भाई साहब टेंशन लेना मत, ठीक है। लेकिन ये सब डिस्कस करूं, पूरा डिस्कस करूंगा। अच्छा हमको मैराथन देखना है नहीं देखना है, सब के बारे में गाइड करूंगा, कब चालू करना है, कैसे पढ़ना है, सब अच्छे से बताऊंगा। बट बिफोर that subscribe किए बिना, अरे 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 सब्सक्राइब किए बिना देख लिया, नहीं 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 नहीं, पहले सब्सक्राइब करना फिर ही सुनना। अब हम बात करते हैं एफआर को शुरू कब से करना चाहिए। अच्छा बता दूं, ये प्लानर मेरे Telegram पे डाल दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, जाके ज्वाइन कर लेना, डाउनलोड कर लेना, ठीक है। एफआर की बात करें, you should start from twenty ninth of October, ideal plan है ये, ठीक है। इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, इतने सारे बच्चों को देखा है पास होते हुए। ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर से दोगे, काफ़ी समय है उतना, 5.5 डेज मिलते हैं रफली, क्योंकि आपका एग्जाम होता है थर्ड नवंबर को, तो उतना दिन आपके लिए सफिशिएंट है। पहली चीज़, आपको एक्स्ट्रा देना है, कम दे, कम तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा ऑनेस्टली, ठीक है। तुम एक दिन में बाकी सब्जेक्ट क्या ही पढ़ लोगे, ये पढ़ोगे तो पहला पेपर अच्छा जाएगा, बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। तो इससे एक्स्ट्रा देना वो तुम्हारी मर्जी है, you can then modify as per your own convenience, but what I would recommend is आप 29 से शुरू करो। अब इसी दिन पे मैंने आपके लिए एक प्यारा प्यारा मैराथन शेड्यूल कर रखा है, ऑल इंडिया मैराथन, ठीक है। इस बार मैं एक ही दिन मैराथन लूंगा, पहले मैं दो दो दिन लिया करता था, बट इस बार मैं एक ही दिन लूंगा। इसमें आप सारे इंडेक्स कवर करोगे क्या? तो इसमें मैंने सोचा जो बड़े टॉपिक है वो छोड़ के मैं सब पढ़ाऊंगा। जैसे बड़े टॉपिक कौन से हैं, 103, 110 मतलब business combination, CFS, financial instruments, share based payment, 115, 116, इनको छोड़कर मैं सब कुछ कवर करूंगा। सर फिर ये हम कहां से करें? देखो इसके लिए मैंने लास्ट टाइम भी मैराथन ले रखा है, <coughs> उसके लिए मैंने रिवीजन वीडियोस भी दे रखे। वैसे तो रिवीजन वीडियो पूरे एफआर के ही है, बट कैसा होता है मुझे लगता है यार, जब बच्चा आखिरी साढ़े पाँच दिन में पढ़ रहा होता है ना, तो बड़े टॉपिक वो कर लेता है, लेकिन उसका सबसे बड़ा रिस्क होता है कि जो स्मॉल स्मॉल टॉपिक होते हैं ना, स्मॉल मतलब ये बड़े को छोड़कर, वो छूटने का वो डर रहता है। तो मैंने बोला क्यों ना हम इस बार वो सारे कवर करने का ट्राई करेंगे। और हर बार मुझे मैराथन में टाइम कम पड़ता था, तो इसलिए मैं शुरू भी इस बार 9 बजे करूंगा और 9 बजे तक पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो हम कोशिश करेंगे ये छोड़ के जितने भी सारे बाकी बचते हैं वो हम कवर करने का कोशिश कोशिश करेंगे, ठीक है। उसमें भी एक दो रह गया तो कोई बात नहीं, हम रिवीजन वीडियोस हमारे पास है, बट कोशिश मैं पूरी करूंगा, जितना मैं खींच सकूं मैं खींच लूंगा उसके अंदर, ठीक है। तो हम टोटल 11-12 घंटा बैठेंगे, जितना खींचेंगे खींच लेंगे उसके अंदर, इनको छोड़कर, ठीक है, ध्यान रखना। अच्छा इनके लिए मैंने पहले भी ले रखे हैं मैराथन, रिवीजन वीडियोस भी बिंदास देखो। अब इसको टैकल कैसे करना है मैं बताऊंगा। तो सपोज आप मैराथन देखने वाले हो लाइव, सर हमको लाइव देखना चाहिए क्या? देखो मैं बताऊं, हर बच्चे का पढ़ने का तरीका अलग होता है। किसी बच्चे को रिवीजन वीडियो देखने से एक फ्लो मिलता है, उसके बाद वो फ्लो को साढ़े चार दिन तक कैरी ऑन कर सकता है। अगर आप वो वाले बंदे हो जिनको फ्लो मिलता है ये सब देखने से, तो आप देखो। बट अगर आप सेकंड टाइप के बंदे हो जिसको बोलता है नहीं नहीं भाई मैं और मेरी सेल्फ स्टडी है ना, तो मैं सेल्फ स्टडी करूंगा और जब मुझे चाहिए उस समय मैं अपने रिवीजन वीडियो देख लूंगा, तो फिर आप सेल्फ स्टडी करो, कोई दिक्कत नहीं है। सो यू इतने टाइम से आप पढ़ रहे हो, you know your technique, आपको पता है आपको क्या जमता है, तो जो जमता है उस हिसाब से करो। मैं कभी भी ऐसा नहीं करूंगा कि जस्ट बिकॉज मैं लाइव आ रहा हूँ तो मैं सबको आके बोलूँ नहीं नहीं लाइव आना ही है। नहीं भाई, तुमको ज़रूरत लगती है तो आओ, तुमको लगता है नहीं सर हमको आपकी ज़रूरत नहीं है, हम खुद पढ़ेंगे, बिंदास खुद पढ़ो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये मैराथन में क्या करूंगा मैंने आपको बताया, अच्छे से कवर करने का ट्राई करेंगे, बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे, और जब मैं पढ़ाऊंगा तो मैं कंसेप्ट और क्वेश्चन दोनों कराऊंगा, ठीक है। अभी इतने साल से ले रहा हूं, आपको पता है मैं किस तरीके से लेता हूँ, क्या क्वालिटी से लेता हूँ, तो आपको मजा आ जाएगा। अभी अटेंड करने का एक फायदा पता है क्या है, अगर आपने ये अटेंड किया तो जब आप ये टॉपिक्स खुद पढ़ने बैठोगे ना, समय कम लगेगा। ऑफकोर्स अगर आप नहीं देख रहे हो तो उसलिए मैंने उस हिसाब से जब विदाउट मैराथन का प्लानर दिया है तो मैंने टॉपिक के लिए समय ज़्यादा दिया, मतलब उस दिन में मैंने कम कम टारगेट्स दिए, क्योंकि आप मैराथन नहीं देखोगे तो आपको चीज़ें रिकॉल नहीं होगी ना, तो इस मतलब इजीली रिकॉल नहीं होगी फिर, तो इसलिए मैंने उसके लिए समय थोड़ा ज़्यादा दिया है फिर। तो आप सोचोगे ना सर मेरा तो एक दिन वेस्ट हो गया, एक दिन वेस्ट नहीं होता है। आप ये पूरा करोगे ना अच्छे से तो आपका यहाँ बाकी जगह पर समय बचेगा जो आपने अटेंड किया रहेगा। तुम समझ रहे हो मेरी बात? यस। तो इसलिए मैं आपको एक दिन लूंगा मैराथन और बाकी दिन आपके लिए मैं पूरा ही दूंगा सेल्फ स्टडी के लिए, आप अपने हिसाब से करो, बिंदास, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। ये हो गया मैराथन के बारे में। उसके अलावा मैंने टारगेट्स लिख रखे, कौन से कौन से दिन क्या क्या करना है। अगर आप मैराथन देखने वाले हो तो बाकी दिन के भी टारगेट्स मैंने दे रखे अच्छे तरीके से, पूरा बफर वगैरह लेकर चला है मैंने। किसी ने अगर अच्छे से प्रिपरेशन कर रखी है, इतना time is more than sufficient. बस मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, when you are studying F R in those last five point five days जो भी आपको मिलता है, आप प्लीज़ फोकस करना मोर ऑन क्वेश्चंस, ठीक है। कंसेप्ट तो पढ़ना ही है, बट फोकस करना मोर ऑन क्वेश्चंस। प्लस अगर आपने मैराथन देख रखा है तो मैं तो कंसेप्ट क्वेश्चन दोनों कराऊंगा, तो जो कंसेप्ट आपको मैराथन देखते समय रिकॉल हो गया उसको तो आप दोबारा पढ़ना भी मत। जो कंसेप्ट आपको मैराथन में रिकॉल नहीं हुआ सिर्फ वो कंसेप्ट पढ़ना, और क्वेश्चन जितने मैं बोलूँ वो सारे कर लेना, एलडीआर क्वेश्चन बेसिकली, बराबर। और जो बिग टॉपिक्स है, बिग टॉपिक जब आप रिस्पेक्टेड डे पे पढ़ोगे, आप चाहो तो या तो फटाफट से क्विक रिवीजन देख लो या मैराथन देख लो, जो भी दो के स्पीड में देख के फटाफट से पुराने मैराथन या जो भी लेटेस्ट रिवीजन वीडियोज है वो, या फिर सेल्फ करना चाहो तो सेल्फ कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, but focus more on question I feel I feel ऐसा कंसेप्ट पढ़ो, ऊपर ऊपर से पढ़ के आगे निकल जाना, क्वेश्चन पर ज़्यादा फोकस करना, ठीक है, ध्यान रखना ये बात। <coughs> उसके अलावा मैंने एग्जाम डे पूरा बफर रख के रखा है, तो इट इज़ पॉसिबल कभी कभी आप पढ़ रहे हो, सपोज आपने ये दिन पढ़ा और आपका one zero one one three रह गया, कोई बात नहीं, मैंने बफर रख के रखा है लास्ट डे पे, ठीक है। या फिर आप इसको नेक्स्ट डे कैरी फॉरवर्ड कर लो, कभी टाइम कम लग रहा, टाइम बाकी टॉपिक में कम लगा, ज़्यादा बचा टाइम है आपके पास, तो ये वहाँ कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, तो वो एक टॉपिक ऊपर नीचे इट इज़ ओके, बट मोटा मोटी आपको मैंने दे रखा है। और अगर आपका एज पर दिस प्लान चल गया सब कुछ, तो एग्जाम डे का फुल हाफ डे बफर है आपके पास, तो उस समय पे आपने जो फर्स्ट दो दिन पढ़ा रहेगा मतलब क्योंकि पाँच दिन तक एफ आर पढ़ रहे तो जो पहले दो दिन पढ़ा वो भूलने का चांस होता है ना, तो वो आप यहाँ रिवाइज कर सकते हो, वो सब मैंने लिख के दिया हुआ है इधर, ठीक है। उसके अलावा बढ़िया काम मैंने पता है क्या किया हुआ है आपके लिए, मैंने एक ट्रैकर दिया हुआ आपको बनाकर कि जैसे मैंने टारगेट दिया फॉर एग्जांपल इस दिन पे कुछ टॉपिक्स करने थे तो आप लिख देना कौन से कौन से टॉपिक कर लिए, और कुछ पेंडिंग बच गया तो पेंडिंग यहाँ लिख देना। फॉर एग्जाम्पल मैंने फर्स्ट डे टारगेट दिया आपको सिक्सटीन थर्टी एट फोर्टी, मान लो आपका सिक्सटीन थर्टी एट हो गया तो लिख दो, फोर्टी बच गया तो लिख दो पेंडिंग, ताकि किसी दूसरे दिन पे अगर टाइम बचे तो ये फोर्टी को उठा के कवर कर लेंगे, समझे। तो इसका बेसिकली प्रिंट लेकर रख लेना, ठीक है। उसके अलावा मैराथन मेरे चैनल पे होगा, ये देखो एकदम प्यारा प्यारा मैराथन एफआर का, ठीक है। उसके अलावा आपके लिए एफआर की रिवीजन प्लेलिस्ट अवेलेबल है, पुराने मैराथन भी अवेलेबल है, तुमको जो सूट करता है तुम बिंदास देखो, ठीक है। तो वो कोई टेंशन वाली बात अपने पास है नहीं। इधर देखो प्लेलिस्ट वगैरह आपको मिल जाएगी, अम, अगर आप देखोगे ध्यान से तो अम, मेरे ख्याल से ये रही आपकी प्लेलिस्ट बढ़िया सी, इसमें सब कुछ है जो तुमको चाहिए पास होने के लिए, रिवाइज करने के लिए, सब कुछ है इसके अंदर, तो वो भी तुम यूज़ कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी, जो तुमको सूट करे तुम वो करो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं उससे, ठीक है। ये आपका ट्रैकर के बारे में हो गया। सेम प्लानर मैंने दे रखा है जिसको मैराथन नहीं देखना है उनके लिए भी, ठीक है, तो आप ये भी फॉलो कर सकते हो। इसमें भी मैंने, क्योंकि आप मैराथन नहीं देखोगे तो जो स्मॉल टॉपिक्स है, जैसे मैराथन देख के फटाफट से रिवाइज होता है तो चीज़ें रिकॉल जल्दी हो जाएगी यहाँ, बट मैराथन नहीं देखोगे अपने पेस पे करोगे तो समय थोड़ा थोड़ा ज़्यादा लगता रहेगा, इसलिए मैंने टॉपिक भी कम दे रखे, ठीक है। तो आपको जैसे सूट करा आप करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और इसमें भी ट्रैकर अवेलेबल है, तो ये दोनों प्लानर मैं डाल दूंगा, यू डिसाइड. और एक बार आप डिसाइड करो तो stick to it, double mind में मत रहना, मैं देखूँ नहीं देखूँ, वो देख रहा है मैं देखूँ, ऐसा कुछ नहीं है भाई, तू अपने हिसाब से करो, ठीक है। तो इसमें भी ट्रैकर अवेलेबल है, आप डाउनलोड करना, बढ़िया प्रिंट लेकर रखना, चिपका देना, ठीक है। और उसके अलावा आखिरी बात कहूँगा भाई, तुम टेंशन मत लेना यार, मैं बताऊँ टेंशन में आदमी का काम खराब ही होना है। तुम एक बात हमेशा मान के चल लेना, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, अगर मैं बोलूँ आपको खाना खाना है लेकिन भागते हुए खाना खाना है, ऐसा भागते हुए खाना खाना है, तो खा पाओगे क्या? नहीं ना। आप क्या बोलोगे, शांति से एक जगह पे बैठ के खाना खाएंगे आराम से सर। पढ़ाई में सेम होता है, अगर आपका दिमाग कॉन्स्टेंटली टेंशन में तो भाग रहा है, अब भागते हुए दिमाग को तू बोलेगा कॉन्सेंट्रेट कर, पढ़ पढ़ पढ़, वो नहीं पढ़ पाएगा। उस दिमाग को एक जगह पे बिठाओ, प्यार से बोलो आ हा हा बैठ इधर तू, अब तू पढ़, तो पढ़ाई भी मीठी मीठी होएगी, बढ़िया हाजमा भी अच्छा होएगा। जब एक एग्जाम्पल काफी घटिया था मेरा, बट तुम समझ गए ना मैं क्या कहने का ट्राई कर रहा हूँ। तो इसको स्थिर रखो, ठंडा रखो, इसको गर्म रखने से काम सिर्फ खराब होएगा, अच्छा नहीं हो सकता, ठीक है। बाकी कुछ भी जरूरत लगी, भाई आया है, टेंशन लेने का नहीं, पास करवा के जाएगा। मतलब मैं अपने अच्छे सारे एफर्ट डालूंगा, बट पास होने के एफर्ट आपको ही करने हैं। तो करना मेहनत, मुझे पता आप कर लोगे, आप बहुत मेहनती हो, आप इतने समय से मेहनत करो, वेस्ट नहीं जाएगी, ठीक है। So please keep working hard, और मिलते हैं अपन ट्वेंटी नाइन को। अगर आप मैराथन में आ रहे हो तो, नहीं आ रहे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कभी ना कभी मिलते ही रहेंगे। आप वैसे ही मुझे कोई ना कोई वीडियो में देख ही लोगे तो वैसे मिल लेंगे, ठीक है। तो शुक्रिया everyone, I hope this was helpful, thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.